Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और सोमवार का ये दिन था और जो है मैंने व्लॉग स्टार्ट कर दिया है शाम से। तो अपना जो है पहले डिनर बना लूँगी, उसके बाद देखेंगे क्या क्या होता है। तो दो दिन से मैंने व्लॉगिंग नहीं की थी, थोड़ा थोड़ा कुछ शूट करती भी हूँ तो वो अधूरा छूट जाता है। तो मैंने कहा चलो आज प्रॉपर शूट कर ही लेते हैं। तो यहाँ पे बस खाना मैं बना रही हूँ इडली और सांभर। इडली मैं इंस्टेंट वाली ही बनाती हूँ, सूजी वाली, जो कि जब मन किया तो तब बन जाती है। तो वो आ, वो नहीं लगता है कि भैया बैटर को भिगोया, दाल चावल, फिर उसको आ, पीसा, फिर फर्मेंट किया। तो ये वाली हमें ज़्यादा अच्छी लगती हैं बजाय उसके। तो फिर ये हम फटाफट बना लेते हैं। तो बस दाल मैंने भिगो दी, आज मेरे पास कोई सब्जियां नहीं थी, मंडी भी जाना था तो इसीलिए भी मैंने इडली सांभर सोचा, क्योंकि फिर जब जाओ ना तो फिर रोटी बेलने का चक्कर नहीं रहे, आके फिर रोटी बेलो फिर खाओ, वो नहीं रहता है, फिर फिर मज़ा नहीं आता यार, थक जाते हैं कहीं जाते हैं तो। तो बस सूजी की मैंने बनाई है, सूजी में नमक डाल दिया है, दही डाल दूँगी और मिक्स करके पानी डाल दूँगी और बाद में जब इडली के सांचों में डलेगी बैटर तब बस इनो डाल दूँगी। तो ये वाली सही रहती है, फटाफट बन जाती है। और जैसे रात शाम के टाइम पे इडली बना लो, चावल बना लो या ऐसी चीज़ें बनाते हैं ना, तो यार रोटी बेलने से बचत हो जाती है। रोटी <laughs> बेलना बहुत अजीब बुरा लगता है मुझे, भले ही सात रोटी बेलनी है लेकिन यार बेलनी पड़ती है गर्मी में तो। तो और सर्दियों में तो अच्छा लगता है क्योंकि देखो जो गैस होता है ना उसकी गर्माहट आती है, तो सर्दियों में तो फिर भी चलता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया इनो और बस इनको सांचों में डाल देते हैं। ये ग्रीस कर दिए थे मैंने और इडली होती रहेंगी। और फिर दाल भी जो है तब तक मैं भीग गई थी। आज मैं चटनी भी बनाऊंगी, चटनी भी बनानी है, लेकिन मैं दो चीज़ों को मिलाकर बनाती हूँ, जैसे कि मूंगफली और नारियल का बुरादा। बट नारियल का बुरादा मेरा ख़त्म हो गया है, तो ओनली जो है इसकी बना दूँ। कई बार क्या होता है ना, मेरे हस्बैंड को सांभर से नहीं खानी होती है, उनको सांभर नहीं उतना पसंद आता, तो वो चटनी से खा लेते हैं। कई कई बार तो वो बोलते हैं सांभर तो बनाया ही मत करो, लेकिन जब मैं मसाला इडली बनाती हूँ या कुछ वेजिटेबल इडली बनाती हूँ तो वो ईलू को नहीं पसंद है। तो दोनों की पसंद ना अलग अलग है, तो इसलिए तो बस यहाँ पे मैंने ये नमक हल्दी डाल के दाल भी चढ़ा दी। सब्जियाँ थी ही नहीं, कोई आलू था या पत्ता गोभी थी या ऐसा कुछ था, जो कि फिर मैंने कहा नहीं डालूँगी मैं, घिया विया हो, सारी सब्जियाँ प्रॉपर हो तब तो डालने में मज़ा भी आता है। तो आज मंडी जाना था तो मैं सोच रही हूँ लेके आऊँगी। तो बस ये सब चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि सांभर हो रहा है तब तक में मैंने ये पुराने डब्बे जो है वो निकाली, जो जैम के होते हैं ना, जैम की बॉटल्स, वो मैं रख लेती हूँ। पिछले एक व्लॉग में आपको बताया था। फिर बस उनके मैंने कई तरीके से उनको डेकोरेट करके डब्बे बना रखे थे ना, इतने में इडली भी हो गई थी तो वो मैंने निकाल ली थी। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने डेकोरेट कर रखे थे, वॉलपेपर इनमें चिपका दिए थे। कई बार मैं इन पे एक्रेलिक कलर से डिज़ाइन बना देती हूँ। तो अब इनको बिल्कुल मैं प्लेन कर दूँगी। तो यहाँ पे देखो ये एक्रेलिक कलर किए थे तो ये उतर भी जाएगा इजीली, और धोएंगे एक बार तो उसमें हो जाएगा प्रॉपर। और जो ये इसका वॉलपेपर है वो मैं हटा दूँगी।
तो हट जाएगा। थोड़ा सा थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ती है हटाने में, फिर इजीली हट जाता है। तो ये नए कर देंगे इनको, धुल भी जाएंगे और ये नए भी हो जाएंगे। मतलब कि थोड़े थोड़े दिन में बदलते रहना चाहिए ना, तो सही रहता है। तो पुराने डब्बों को इस तरीके से नया कर देंगे। तो मैंने ये विम वाला जेल डाल के और ये झाग बना ली है। इनमें ढक्कन भी धो के रख दूँगी, सुखा दूँगी और सूख जाएंगे तो इन पर कलर कर देंगे। और बाकी जो कांच की बॉटल्स हैं उनको भी धो दूँगी, अंदर से भी साफ़ कर लेंगे। और क्योंकि चिपकाया था वॉलपेपर तो उसकी गोंद होगी ना, तो ऐसे तो वो भी हट जाएगी। तो ऐसे करके फिर ये नए भी हो जाएंगे। अब देखो ऐसे इसमें मैं करने क्या वाली हूँ, मेरे पास स्प्रे पेंट रखा है, स्प्रे कलर गोल्डन कलर का, तो इसकी जो ढक्कन है ना मैं गोल्डन कर दूंगी। और ये मैंने वॉलपेपर और इसलिए हटाए हैं ताकि ये बिल्कुल प्लेन हो जाए। अब डी मार्ट जाओ, आप ऑनलाइन मंगवाओ या नेशनल सुपर मार्केट में जाओ तो ऐसे डब्बे बीस बीस तीस तीस रुपये का एक आता है। डी मार्ट में आप नाइन्टी नाइन के तीन से चार का सेट मिलेगा ऐसे करके। तो अब ये जैम की बॉटल्स रखी ही हैं तो उन इनको मैं वैसा बना लूँगी, गोल्डन कलर इनके ढक्कन में कर दूँगी और ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे। तो फिर जो है बिल्कुल ये मार्केट जैसे लगेंगे। तो क्योंकि मेरे पास रखा था, पिछले साल का रखा है स्प्रे कलर स्प्रे पेंट, तो फिर मैंने कहा चलो कर लेते। तो ये धो तो मैंने दिए थे, यहाँ पे धुल चुके हैं ये, और जब ये सूख जाएंगे तो लेट नाइट मैं इन पे कलर कर दूँगी। इडली भी देखो हमारी तैयार हो गई है। तो अब वो बचती है नारियल मूंगफली की चटनी बनाना। तो मूंगफली को मैंने सेक लिया था और बस इसको कपड़े में डाला है और इसको कुचल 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 करके और बस इसके छिलके उतार लेंगे। तो इससे ज़्यादा मेहनत नहीं होती है। तो ये देखो छिलके उतर गए। अब मैंने ना एक ट्रिक देखी थी, वैसे तो हम क्या करते हैं कि थाली में डाला फिर फटक फटक के फूंक मारते हैं ना तो छिलके पूरे किचन में उड़ते हैं। तो ये आ रहा था कि ऐसी वाली छन्नी में डालो और फिर इसको ऐसे ऐसे हिलाओ तो छिलका निकल जाएगा, उड़ेगा भी नहीं, ख़राब भी नहीं होगा और मूंगफली का वैसे छिलका निकल जाएगा। तो लेकिन इसमें से कुछ कुछ मूंगफलियाँ गिर गिर भी जाती हैं तो उनको चुनना पड़ता है, तो ये थोड़ा सा रहता है। लेकिन हाँ ठीक है, उस फूंक मारने से बेटर है। और ये देखो यहाँ पे चटनी बस बना ली, मूंगफली मैंने डाली है, नमक डाला, मिर्ची डाली है और बस इसको पीस लेंगे दही डाल करके और बस फिर इसमें तड़का लगा दूँगी। तो ये चटनी भी जो है हमारी तैयार हो जाएगी। फिर सांभर में जो है तड़का लगाना था तो बस तड़का लगाऊंगी। बस कोई सब्जियां थी नहीं मेरे पास, तेल लिया है इसमें मैंने चना दाल, उड़द दाल और दाना मेथी डाल दी। फिर मैंने इसमें हींग डालना भूल गई थी तो कड़ी पत्ता डाल दिया और मैंने सूखी लाल मिर्च डाली। फिर मैंने जो है टमाटर और मिर्ची डाल दी हरी, और फिर वो पके तो फिर बेसिक मसाले डाल दिए। अब सांभर का टेस्ट ज़रूरी नहीं कि सब्जियां हो तभी आए, तो टमाटर भी होगा तो आ जाता है टेस्ट, क्योंकि मेन जो है मसाला वो है सांभर मसाला, तो उसी से तो सारा टेस्ट बनता है। तो बस वो है आपके घर में तो कोई सब्ज़ी वगैरह ना हो तब भी सांभर बन ही जाता है।
तो सांभर मसाला डाल दूँगी, अमचूर पाउडर डाल दूँगी, तो बस सांभर का टेस्ट आ जाएगा। और फिर दाल हमारी उबल ही चुकी है तो बस वो डाल दूँगी। थोड़ी सी दाल मैंने निकाल के रख ली थी, नेक्स्ट डे किसी चीज़ में काम आ जाएगी, तो ये अमचूर भी मैंने डाल दिया था। और बस दाल डाल के थोड़ा और पानी डाल के पतला करके, और कम ही मैंने बनाती हूँ क्योंकि हमारे एक एक कटोरी से ज़्यादा लगता नहीं है, फिर वो वेस्ट होता है, फिर अगले दिन सांभर के पराठे बनाने पड़ते हैं, तो इसलिए <laughs> इसलिए वो मैंने कम ही बनाया, थोड़ी सी दाल बचा के रख ली। फिर बस ये बर्तन करने लग गई थी तो बर्तन कर लूँगी। फिर आपको बताती हूँ, मैं बेडशीट और लेके आई थी डेली यूज़ की, तो वो दिखा देती हूँ। थोड़ा सा पसीना वसीना पोंछा, मुँह धोया तो तब जाके चैन आया। किचन में पंखा तो लगवा लिया लेकिन मैं चलाती नहीं हूँ फ़ैन। तो ये देखिए बेडशीट्स लेके आई थी मैं दो संडे वाले दिन लेट नाइट लेके आई थी क्योंकि बिल्कुल मेरी ख़त्म हो गई। क्यों? क्योंकि मेरे हस्बैंड ने सारी बेडशीट्स जो हैं वो जला दिया। बेड पे वो प्रेस करते हैं तो वो जला देते हैं प्रेस, क्योंकि बहुत तेज़ है इस बार वाली नई वाली जो, तो उससे मेरे सारे के सारे बेडशीट्स जो हैं वो जल चुके हैं। तो बहुत लॉस भी हुआ, कुछ मैंने कलर वलर करने में डाल दिए तो वो ऐसे ख़राब हो गए। तो ऐसे करके ये दो अभी तो लाई हूँ, ज़्यादा वैरायटी उधर नहीं थी नेशनल सुपर मार्केट में। और एक है 480 का, एक है चार सौ पचानवे का। फुल तो मैंने भी अभी खोल के नहीं देखे, लेकिन अभी स्टार्ट चल रहे हैं तो मैंने बिछाना स्टार्ट नहीं किया है। मैंने कहा थोड़े दिन और चला लेते हैं ये पुराने वाले से ही। तो अभी दिखाऊंगी कैसे जला देते हैं वो। तो तकिए की खोली भी है इनमें दो दो। वैसे आप आ, आ, मैं मंडी जाती हूँ तो वहाँ पे भी वो लेके आते हैं एक भैया, साढ़े तीन सौ का ही बड़े वाले बेड का देते हैं, बट उसमें थोड़ा सा था कि थोड़ा सा निशान है तो वो तो मैंने लिए ही नहीं। देखो तीन सौ और साढ़े तीन सौ में ही वो दे देते हैं। हाँ नहीं, वो पाँच सौ में दो दे देते हैं मंडी में, मैंने एक बार देखा था। फिर लिए नहीं उन्होंने हमें अपनी शॉप का भी सांगानेर का एड्रेस दिया था कि आप वहाँ आ जाओ तो आपको वैरायटी भी मिल जाएगी थोड़े और ऐसे कुछ और भी चीज़ें दिखा दूँगा। तो फिर वो मैं तो नेशनल सुपर मार्केट से लेती हूँ या फिर मैं सीकर हाउस से लेती हूँ। तो अभी दिवाली पे जाऊँगी, श्राद्ध पक्ष में तो अभी मैं गई नहीं हूँ, अभी रौनक लगेगी ना मार्केट में तब जाऊँगी और आप लोगों को भी मार्केट दिखाऊँगी। तो पोचा और ये किचन के टॉवल भी लिए थे। एक चीज़ और आ गई है जो मैंने ऑर्डर कई सारी चीज़ें की है, वॉलपेपर और, तो उन्नीस सौ या दो हज़ार में कई चीज़ें जो हैं वो आ जाएंगी। तो एक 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 करके अभी वो आया नहीं है तो मैं दिखा रही हूँ। तो ये एक मैंने किचन के लिए मंगाया था, किचन को डेकोरेट करने के लिए। किचन की स्लैब पे भी मैं इस बार सोच रही हूँ वॉलपेपर लगा दूँगी। और ये देखिए किचन के रूल्स वाला ये मैंने मंगाया था, ये एक सौ उन्नीस का था। हाँ तो ये एक सौ उन्नीस का ही आ गया, ऑनलाइन ही पे किया था, तो बस ये आ जा रहे हैं। और जैसे जैसे आ रहे हैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो जब पूरी चीज़ें आ जाएंगी और मैं लगाऊंगी तो फिर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अब दिखाती हूँ, देखो इस तरीके से वो प्रेस रख देते हैं और प्रेस के रखने से इस तरीके से ये बेडशीट मेरे जल जाते हैं। तो ये देखो इस तरीके से सारे मेरे बेडशीट्स जो हैं वो ख़राब हो चुके हैं। मेरी जो कुशन कवर होता है ना पाँच पाँच का सेट, वो दो सेट मेरे हस्बैंड ख़राब कर चुके हैं जला जला के। कुशन के ऊपर रख देते हैं प्रेस को, तो फिर वो ख़राब हो जाती। फिर खाना खाया और बस मंडी जाना था तो मंडी गए और आज कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि ये थोड़ा सा देखते रहते अरे थोड़ा सा और आगे चल के देखते हैं चलो कैसा मिलता है कैसा नहीं। तो फिर ऐसे करते करते डिसाइड ही इन्होंने नहीं किया और ज़्यादा कुछ सब्ज़ी नहीं आई। मैं अपने लिए खीरा ककड़ी ले आई, टमाटर ले आई थोड़े ज़्यादा, दो किलो मैं अपने लिए एप्पल ले आई, वैसे इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं मिला। तो बस थोड़ा सा अब डाइटिंग करेंगे, थोड़ा सा सही खाएंगे, ऐसे नहीं कि भूखे रहना है, सही खाना जो है वो खाएंगे। मैं सोच रही हूँ, क्योंकि अभी सब कुछ थोड़ा सा तबीयत ठीक है, पीरियड्स वगैरह भी निकल गए, तो अब कर सकते हैं एक्सरसाइज वगैरह शुरू। तो यहाँ पे बस ये मंडी से आ गए थे, फिर वही मैं बता रही हूँ ना कि वो लेट नाइट फिर मैं स्प्रे पेंट वाला मैंने आपको बताया था, तो वो देखो ये ढक्कन ना सारे इस पर स्प्रे पेंट कर देंगे, ये ढक्कन जो है सारे। और ये वाला कलर मेरे पास रखा था, मुझे लगता है दो कोट तो करने ही इसमें पड़ेंगे, प्रॉपर नहीं हो पा रहा है। तो ये वाला मेरे पास रखा था, मैं लेके किसी और चीज़ के लिए आई थी, लेकिन अब मैं कर इससे कुछ और रही हूँ। तो मेरे पास ना पिज़्ज़ा सीजनिंग के भी ढेर सारे डब्बे रखे हैं, तो उनके जो ढक्कन है ना वो भी मैं सोच रही हूँ ऐसे ही कर दूँगी, तो पूरे डब्बों का ना सेट बन जाएगा। ये तो आठ डब्बों का हो गया, आठ डब्बे का सेट हो जाएगा, आठ कंटेनर बन जाएंगे। उसके मेरे पास और भी ज़्यादा हैं, दस के करीब, तो ऐसे जो है पूरा सेट बन जाएगा। और इस बार वाले जो मैं किचन के कंटेनर लाई हूँ वो भी ऐसे ही गोल्डन और ब्राउन शेड में है, तो इस तरीके से थोड़ा सा नयापन लगने लगेगा। दिवाली में पुरानी चीज़ों को भी नया कर सकते हो, नई चीज़ें भी ला सकते हो, कैसे भी करके बस मेक ओवर करना है किसी भी चीज़ का। तो जब इसके प्रॉपर सूख जाएंगे तो आप लोगों को नेक्स्ट किसी व्लॉग में दिखाऊंगी। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye, love you all, thanks for watching.